हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel goal to success में। फ्रेंड्स, अगर आप 2020 वाला नेट या जेआरएफ का एग्ज़ाम देने वाले हैं तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहां से स्टडी कर सकते हैं। फर्स्ट पेपर के अलावा सेकंड पेपर Sociology के लिए यहाँ आपको काफ़ी मदद मिलेगी। इसके अलावा अगर आप Sociology से सेट, पीजीटी या फिर हायर एजुकेशन से जुड़ा हुआ एग्ज़ाम देने वाले हैं तो उसके लिए भी आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर हमारे नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। चैनल का नाम है गोल टू सक्सेस। एंड बात कर ले वीडियोस की, तो इन सभी से जुड़े हुए वीडियोस आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। सभी का अलग-अलग वहाँ पर फोल्डर बना हुआ है, तो आपको किसी भी तरीके की कोई भी परेशानी नहीं होगी। एंड अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक पहले वाले वीडियोस नहीं देखे हैं, अभी जो डेली 2020 से जुड़े हुए वीडियोस आ रहे हैं उनके अलावा आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको वहाँ बहुत पहले के भी वीडियोस कई सारे मिल जाएंगे। आ, जो पहले वाले वीडियोस को आपको देखने के लिए कहा जा रहा है, तो आपका जो Sociology का सिलेबस है इसमें जितने भी तरह के थिंकर्स हैं उनसे रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं, प्लस जिस तरीके से एग्ज़ाम में अभी तक क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं उनसे रिलेटेड, और प्लस कुछ पर्टिकुलर थिंकर से रिलेटेड उनके कॉन्सेप्ट से जुड़े हुए वीडियोस आपको मिलेंगे जो एग्ज़ाम में अभी तक बुक पूछी जा चुकी हैं बुक्स, ठीक है। इनके अलावा जो इम्पोर्टेंट बुक्स हैं उनसे रिलेटेड आपको वीडियोस मिल जाएंगे। ये सभी आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ अगर आपने ये वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लीज़ ज़रूर देख लीजिए। आज हम लोग बात करने वाले हैं फ्रेंड्स एम एन श्रीनिवास की जो प्रभुत्व जाति की अवधारणा है उसके बारे में। इससे पहले हम लोग एम एन श्रीनिवास की संस्कृतिकरण की जो अवधारणा उन्होंने एम एन श्रीनिवास ने दी थी उसके बारे में हम लोगों ने बात की थी। तो आज हम लोग प्रभुत्व जाति की अवधारणा के बारे में बात करने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। भारतीय गांवों में सामाजिक संसरण का मुख्य आधार जाति प्रथा है और यहाँ जो विभिन्न जातियाँ हैं जजमानी प्रथा द्वारा आर्थिक रूप से एक दूसरे पर निर्भर रही हैं। ठीक है, भारतीय गांव में देखें तो जो सामाजिक संसरण का प्रमुख आधार है जाति प्रथा उनमें से एक है, और जो विभिन्न जातियां हैं यहाँ की वह जजमानी प्रथा द्वारा आर्थिक रूप से एक दूसरे पर निर्भर हैं। जातियों के पारस्परिक जो संबंध हैं प्लस ग्राम एकता को समझने के लिए प्रभुत्व जाति की अवधारणा को समझने में ये योगदान देती है। श्रीनिवास ने मैसूर के रामपुरा की जो ओकालिंगा जाति है इसका अध्ययन करते हुए प्रभुत्व जाति की अवधारणा दी थी। ठीक है, यहाँ इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में भी काफ़ी बार पूछा जा चुका है कि मैसूर के जो रामपुरा की ओकालिंगा जाति है इसका अध्ययन किसने किया था, तो एम एन श्रीनिवास ने किया था। और ऐसे भी पूछा जा चुका है कि मैसूर के रामपुरा पर किसने फील्ड वर्क किया है या प्रभुत्व जाति की अवधारणा किसने दिया है। तो यहाँ पर इस तरीके से तीन क्वेश्चंस बनते हैं। श्रीनिवास का मैसूर, मैसूर के रामपुरा पर अध्ययन किसने किया, श्रीनिवास। ओकला, ओकालिंगा जाति पर किसने अध्ययन किया, श्रीनिवास। प्रभुत्व जाति की अवधारणा किसने दी है, एम एन श्रीनिवास ने। ठीक है, तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है, आप अच्छे से देखिएगा। आगे देखते हैं एम एन श्रीनिवास ने जो प्रभुत्व जाति की जो लक्षण बताए हैं वो कितने बताए हैं, तीन लक्षण बताए हैं इन्होंने, ठीक है। अब ये जो तीन लक्षण हैं इनके बारे में देख लेते हैं कि किसी भी जाति को प्रभुत्व जाति कहने के लिए हम कैसे निर्धारण कर सकते हैं कि वह प्रभुत्व जाति, तो उसके इन्होंने तीन लक्षण बात बताए हैं। जो पहला बताया है वो बताया है संख्यात्मक शक्ति, ठीक है। पहला क्या बताया है, संख्यात्मक शक्ति, तो इसके बारे में देख लेते हैं। प्रभुत्व जाति का जो सर्वप्रमुख आधार है उसकी संख्यात्मक शक्ति है, यानी वो संख्या में अधिक होनी चाहिए। प्रभुत्व जाति गांव में अन्य जातियों की अपेक्षा संख्या में अधिक होती है। संख्या में अधिक होने से वह अन्य जातियों पर अपना प्रभुत्व रखती है। अल्प, जो अल्पसंख्यक जातियां हैं इसको उसकी शक्ति के सम्मुख क्या करना पड़ता है, झुकना पड़ता है। और कई बार जो प्रभुत्व जातियां हैं इनके द्वारा अल्पसंख्यक जातियों पर अत्याचार भी किया जाता है। और जो अल्पसंख्यक जातियां होती हैं ऐसी स्थिति में प्रभुत्व जाति का वे क्या करती हैं, विरोध भी करती हैं। तो एक है इसके लक्षण में कि प्रभुत्व जाति को जो एम एन श्रीनिवास ने लक्षण बताए हैं तीन, तो उसमें क्या है, एक आपका हो गया संख्यात्मक शक्ति, यानी संख्या में वे अधिक होती हैं। दूसरा आर्थिक और राजनीतिक प्रभुत्व, ठीक है, आर्थिक और राजनीतिक प्रभुत्व यानी आर्थिक और राजनीतिक प्रभुत्व, ये दोनों के बारे में एक ही में हम लोग देख रहे हैं, तो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। क्षेत्र अथवा गांव में प्रभुत्व जाति आर्थिक एवं राजनीतिक शक्ति रखती है, ठीक है। जो क्षेत्र या गांव है उसमें जो प्रभुत्व जाति है वो आर्थिक और राजनीतिक शक्ति रखती है। उसके पास गांव की सर्वाधिक भूमि होती है, ठीक है, गांव की जो है सबसे ज़्यादा भूमि होती है जिस पर अन्य जातियों के लोगों के द्वारा काम कराया जाता है। मैसूर के वामगला और डिलाना गांव में वहाँ की जो ओकालिंगा जा, प्रभु जाति है उसके पास 80% भूमि थी, गांव की 80% भूमि थी। कहाँ के, मैसूर के वामगला और डिलाना गांव में जो वहाँ पर ओकालिंगा जाति थी, प्रभु जाति, उसके पास गांव की 80% भूमि थी। और यूपी की बात करें, उत्तर प्रदेश के सेनापुर की जो राजपूत है उसके पास गांव की सारी भूमि थी। अपनी संपन्न, अपनी संपन्नता के कारण ऋण देने में यह सक्षम होती है, ठीक है। आगे देखिए, इस प्रकार जो अन्य जातियां हैं ये प्रभु जाति पर आर्थिक रूप से निर्भर होती हैं। आर्थिक निर्भरता राजनीतिक प्रभुत्व को भी जन्म देती है, ठीक है, समझ रहे हैं आप लोग। इस प्रकार जो अन्य जातियां हैं वह प्रभु जाति पर आर्थिक रूप से निर्भर हो जाती हैं और आर्थिक निर्भरता राजनीतिक प्रभुत्व को भी जन्म देती है। चुनावों के समय प्रभुत्व जाति अपने आश्रितों, ठीक है, यहाँ पर छोटी की मात्रा लगा लीजिएगा, ये गलत हो गया, आश्रितों के मत प्राप्त करने में सक्षम होती है। कभी-कभी वह राजनीतिक शक्ति एवं पद पाने के लिए बल प्रयोग और डराने धमकाने का कार्य भी करती है। गांव में प्रबुद्ध जातियां राज्य विधानसभा और लोकसभा के चुनावों में वोट बैंक का भी कार्य करती हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, रामपुरा की जो प्रबुद्ध जाति ओकालिंगा है, जिस पर कि फील्ड वर्क किया हुआ है प्रोफेसर एम एन श्रीनिवास ने, तो इनके बारे में देख लेते हैं कि ये है क्या ओकालिंगा पर जो इन्होंने फील्ड वर्क किया है, इसके बारे में देख लेते हैं थोड़ा। प्रोफेसर एम एन श्रीनिवास ने मैसूर के रामपुरा गांव में ओकालिंगा जाति को प्रबुद्ध जाति के रूप में पाया है। गांव की कुल संख्या की बात करें जो कि 1948 में 1948 में, ठीक है, कितनी थी? 1523 थी। ठीक है, गांव की टोटल जनसंख्या कितनी थी? 1523। कब थी? 1948 में। उनमें से 735 ओक्कालिंगा जाति के व्यक्ति थे। ठीक है, 735 ओक्कालिंगा जाति के व्यक्ति थे। यह जाति कृषि कार्य में लगी हुई थी। रामपुरा गांव में सबसे बड़े भूस्वामी ओक्कालिंगा जाति के लोग थे। ठीक है, वहाँ पर गांव में, रामपुरा जो गांव है उसमें सबसे बड़े जो भूस्वामी थे वो कौन थे? ओक्कालिंगा जाति के ही लोग थे। रामपुरा गांव में कुल चार लोग स्नातक थे, उनमें से तीन ओक्कालिंगा के थे। ठीक है, आगे देखिए, कई ओक्कालिंगाओं ने वहाँ पर व्यापार कार्य को शुरू कर दिया। ओक्कालिंगा जाति के जो वयोवृद्ध व्यक्ति थे वे अपनी ही जाति के झगड़े नहीं निपटाते थे। ठीक है, यहाँ पर निपटाते होगा, ठीक है, अपने ही जो जाति है उनके ही झगड़ों को नहीं निपटाते थे, बल्कि उन जातियों के लिए भी न्याय का कार्य करते थे जो कि उनका हस्तक्षेप चाहती थी। ठीक है, रामपुरा के जो लोग हैं वो कई आ, किसी झगड़े को शहरी न्यायालय में ले जाने की अपेक्षा क्या करते थे? ओक्कालिंगा जाति के वयोवृद्ध लोगों के पास ले जाना उचित समझते थे और जो व्यक्ति न्याय के लिए शहर जाता उसे अनुचित व्यवहार समझते और उसे सम्मान की दृष्टि से नहीं देखा जाता था। प्रबुद्ध जाति के वयोवृद्ध व्यक्ति गाँव की अन्य जातियों के नियमों से परिचित थे। रामपुरा के जो मुसलमान थे वे भी अपने झगड़े ओक्कालिंगा जाति के पास ले जाते थे। वह ऐसे विवादों को भी निपटाती थी जिनमें ब्राह्मण, निम्न जाति अथवा मुकदमेबाज होते थे। एक जाति एक जाति के विवादी अपने जाति पंचों द्वारा जो निर्णय किए गए हैं उसको उस आधार पर भी ठुकरा सकते थे कि वे अन्याय और दुष्टता की भावना पर आधारित हैं। ठीक है, अपने मुकदमे की अपील वे प्रभु जाति के पास इस तरीके से वे कर सकते थे। अब देख ले देख लेते हैं ब्रिटिश आगमन से पहले और उसके बाद में। ब्रिटिश आगमन से पूर्व जो सांस्कृतिक रूप से श्रेष्ठ जातियां हैं जिनमें ब्राह्मण, क्षत्रिय हैं, ये ही प्रभु जातियां थी। ठीक है, ब्रिटिश आगमन से पूर्व सांस्कृतिक रूप से जो श्रेष्ठ जातियां थी जिनमें ब्राह्मण और क्षत्रिय थी, ये ही प्रभु जाति थी। पर ब्रिटिश काल और स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात स्थिति में बदलाव आया। प्रजातंत्र, नवीन व्यवसाय, आरक्षण आदि के फलस्वरूप जो मध्यवर्ती जातियों का ग्रामीण भारत में प्रभाव बढ़ा है, जिससे पारंपरिक प्रभु जातियों के स्थान पर नवीन प्रभु जातियां आ गई हैं। अतः प्रभु जातियों को सांसारिक रूप से श्रेष्ठ होना अनिवार्य नहीं है, पर देखा जा सकता है कि नवीन प्रभु जातियां शक्तिशाली होते ही आगे चलकर सांसारिक श्रेष्ठता का ये क्या कर लेती हैं, दावा कर देती हैं। ठीक है, यहाँ पर ये जो है, देखा है ना हम लोगों ने कि अपने मुकदमे की अपील वे प्रभु जाति के पास करते कर सकते हैं। यहाँ इतना ही तक जो एम एन श्रीनिवास ने।
इन्होंने फील्ड वर्क किया था ना रामपुरा की प्रभु जाति की ओक्कालिंगा का, इतना ही उन्होंने इसमें इंपॉर्टेंट है जो आपके लिए बताया था, ठीक है। इसके अलावा हम लोग देख लेते हैं भारत की जो कुछ महत्वपूर्ण प्रभु जातियां हैं इनके बारे में देख लें तो यूपी की बात करें, ठीक है, ये टाइपिंग में हो गया है तो आप लोग यादव है, ठीक है। यूपी की बात करें तो ब्राह्मण, राजपूत और जाट, यादव, कुर्मी, ये सब क्या हैं, प्रभु जातियां हैं यूपी में, ठीक है। और इस तरीके से भी एग्जाम में पूछा जाता है, पूछ लेंगे कि कहाँ की ये प्रभु जातियां हैं, किस स्टेट की हैं, ठीक है। तो देख लीजिएगा यूपी की क्या है, ब्राह्मण, राजपूत, जाट, यादव और कुर्मी। बिहार की बात करें तो भूमिहर, यादव, कुर्मी, राजपूत, ब्राह्मण। गुजरात की बात करें तो पटेल जिसमें पाटीदार हो जाएंगे, क्षत्रिय हो जाएंगे। आंध्र प्रदेश की बात करें तो वहाँ पर प्रभु जातियाँ कम्मा और रेड्डी हैं, कहाँ की हैं, आंध्र प्रदेश की है। कर्नाटक की बात करें तो ये ओक्कालिंगा लिंगायत हो जाएंगी वहाँ की प्रभु जातियाँ। राजस्थान में क्षत्रिय मीणा हो जाएगी। हरियाणा में जाट और बिश्नोई हो जाएगी, ठीक है। केरल में बात करें, केरल की जो प्रभु जाति हो जाएगी नायर और इझावा हो जाएगी। महाराष्ट्र में मराठा, महार तथा ब्राह्मण प्रभु जातियाँ हैं। और तमिलनाडु में मुदालियार, पदयाची और गुंडर यहाँ की जो है प्रभु जातियाँ हैं। तो आप लोग पूरा नहीं तो जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है उसे याद कर लीजिएगा। जैसे यूपी हो गया आपका, कर्नाटक का हो गया, राजस्थान का हो गया, महाराष्ट्र हो गया, ठीक है। जितना याद याद कर सके आंध्र प्रदेश की कम्मा और रेड्डी, ठीक है, जितना याद हो पाए उतना आप लोग ज़रूर याद कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपने आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.